गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आपको क्लास सिक्स्थ में 1.1 और 1.2 सॉल्व हो जाने के बाद हमारा न्यू टॉपिक है 1.3 पे पहुँचने से पहले, एक्सरसाइज पे पहुँचने से पहले 1.31 में एस्टिमेशन। एस्टिमेशन का मतलब होता है अनुमान लगाना या अंदाजे से बोलना, ठीक है ना। तो इसमें क्या चीज़ है कि कुछ ऐसे नंबर्स हमें देखने हैं जो ज़ीरो जिनमें लास्ट में नहीं होगा लेकिन उनके आसपास होंगे वो। जैसे ये नंबर आपको दिख रहे हैं ना, पहला नंबर क्या दिख रहा है, ट्वेंटी एट। ट्वेंटी एट को हमें राउंड ऑफ करना है। ये राउंड ऑफ या तो tens में होता है, हंड्रेड्स में होता है, थाउजेंड्स में भी होता है। अभी इसको ध्यान से देखें, ट्वेंटी एट को हम चाहते हैं कि ज़ीरो वाला नंबर आए सीधा, तो ट्वेंटी एट किस किस ज़ीरो वाले नंबर के बीच में है? यस, ट्वेंटी और थर्टी के बीच में। अब ट्वेंटी और थर्टी में से हम क्या मान लेंगे इसको, ट्वेंटी एट को ट्वेंटी लिखेंगे या थर्टी लिखेंगे? तो हमें ये देखना है किसके ज़्यादा करीब है ये। ट्वेंटी एट से केवल हमें दो नंबर से आगे जाना होगा, तो ट्वेंटी एट के बाद ट्वेंटी नाइन एंड थर्टी, तो हम थर्टी पर पहुंच जाएंगे। ये हमारे लिए पास में है थर्टी। और अगर हम पीछे चलेंगे तो ट्वेंटी एट के पहले हमें twenty seven, twenty six, twenty five, twenty four इस तरह से कर कर के बहुत सारे नंबर्स चल के हम ट्वेंटी तक पहुंचेंगे। तो किस तक पहुंचना इजी है? ट्वेंटी एट से ट्वेंटी पर पहुंचना इजी है कि थर्टी पर पहुंचना इजी है? हाँ, थर्टी पर पहुंचना इजी है, इसलिए ट्वेंटी एट को राउंड ऑफ किया जाएगा थर्टी तक। देखें, ट्वेंटी एट को राउंड ऑफ किया जाएगा कहाँ तक? थर्टी तक बढ़ा के। इसी की जगह अगर हमारे पास कोई नंबर होता ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन को हम कहाँ ले जाएंगे? ट्वेंटी वन में हमें किसके पास में है ये? ट्वेंटी के पास में है, है ना, ट्वेंटी के पास में, क्योंकि ट्वेंटी वन से एक ही नंबर घटना है तो ट्वेंटी वाला जीरो वाला एक नंबर आ जाएगा ट्वेंटी, जबकि थर्टी तक जाने के लिए हमें नाइन डिजिट्स आगे बढ़ना होगा, नाइन नंबर्स आगे गिनती करनी होगी। तो ये इसका राउंड ऑफ हो गया। राउंड ऑफ का रूल है किसी भी नंबर में यूनिट प्लेस पर क्या क्या है, वन, टू, थ्री या फोर है, तो उसको कम कर देते हैं, इनको हटा देते हैं। यानी ट्वेंटी फोर का भी क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फोर का भी राउंड ऑफ करने पर आएगा ट्वेंटी, कम कर देते। लेकिन अगर इससे ज़्यादा है, फोर से ज़्यादा है, यानी ट्वेंटी फाइव है या ट्वेंटी सिक्स है, तो देखिए ट्वेंटी एट था जैसे, इसमें क्या होना चाहिए, फाइव, सिक्स, सेवन, एट या नाइन, ये नंबर्स अगर लास्ट में हैं तो फिर हमारा राउंड ऑफ होगा आगे बढ़ा के, घटा के नहीं। तो हम 28 को राउंड ऑफ करेंगे, 8 है ना इसमें, तो, तो 28 को राउंड, राउंड ऑफ करेंगे अगले नंबर पर, यानी 28 के बाद 29, 30, 30 आएगा जीरो नंबर, जीरो वाला नंबर। ओके, इस तरह से राउंड ऑफ किया जाता है। सिमिलरली इसी तरह से हंड्रेड्स में अगर हम राउंड ऑफ करेंगे।